Hey guys, welcome back to my channel. I am Bharti. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ underarms को कैसे लाइट करना है, वो भी सिर्फ और सिर्फ तीन दिन के अंदर ही। और इस रेमेडी का सोर्स मैंने लिया है लीसा ऑफिशियल लाइव से। इनकी वीडियो देख के ही मुझे लगा है कि ये रेमेडी बिल्कुल मुझे ट्राई करनी चाहिए, क्योंकि डार्क अंडरआर्म की जो प्रॉब्लम है ना, वो हम अधिकतर भारतीयों की प्रॉब्लम है और हमको कोई ऐसी रेमेडी चाहिए जो रियल हो और वो एक्चुअल में वर्क करती हो। हमें ऐसी रेमेडी चाहिए जो भी हमारे इमोशन के साथ नहीं खेलती हो। मैंने बहुत सारी वीडियोस ऐसी देखी है जिन पर मिलियंस ऑफ व्यू है, बट वो रेमेडी बिल्कुल भी वर्क नहीं करती है। उनका कोई सेंस नहीं है उन रेमेडीज़ का, बट लोग फिर भी ट्राई करते हैं। तो फिर मैंने सोचा चलो ठीक है, एक ट्राई मैं इस रेमेडी को भी देती हूँ। खैर छोड़ो, इस रेमेडी को यूज़ करने के बाद जो result रहेंगे ना, वो मैं आपके साथ तीन दिन के बाद ही शेयर करूँगी। और इसके साथ मैं आपको तीन बातें और बताऊँगी, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड दिन के साथ साथ मैं आपको एक एक बात बताती जाऊँगी। तो इस रेमेडी को बनाने के लिए लेनी है हल्दी। ये सिकी हुई हल्दी इसलिए डार्क दिख रही है। और मैंने यहाँ पर यूज़ किया है आर्म एंड हैमर के बेकिंग सोडा का। और उसके बाद में मैंने मिलाया था थोड़ा सा पानी इसको मिक्स करने के लिए, बट ये थोड़ा ज़्यादा हो गया था। फिर उसके बाद में मैंने इसमें एक्स्ट्रा और बेकिंग सोडा ऐड किया, जिससे कि ये मेरा जो पेस्ट है ना, ये थोड़ा थिक हो जाए। Then उसके बाद में मैंने इसको अच्छे से मिक्स किया, जैसा मुझे जिस क्वांटिटी में मुझे चाहिए था ना, उसी तरीके से मैंने इसको बनाया है। अगर आपको थोड़ा थिक चाहिए तो आप इसमें थोड़ा और बेकिंग सोडा ऐड कर सकते हो। Then उसके बाद में मैंने ऐड किया लेमन का। और उसके बाद में मैंने इस रेमेडी को अप्लाई करने से पहले अपने अंडरआर्म की जो हालत है ना, वो मैंने पहले कैप्चर की है, ताकि मुझे फर्स्ट डे और थर्ड डे का पता रहे कि फर्स्ट डे मेरे underarms कैसे लग रहे थे और थर्ड डे कैसे लग रहे हैं। तो इस रेमेडी को अप्लाई करने से पहले इसका जो फर्स्ट स्टेप है वो है लेमन। पहले लेमन को अच्छी तरीके से पाँच मिनट तक सर्कुलर मोशन में मसाज करते हुए अप्लाई करना है। एंड उसके बाद दो मिनट तक वेट करना है जब तक ये ड्राई हो जाए। ड्राई होने के बाद ये जो पेस्ट है ना, इसको underarms पर मसाज करते हुए ही अप्लाई करना है, इसे डायरेक्टली अप्लाई नहीं करना है। और इस रेमेडी को सेलेक्ट करने के पीछे मेरा मकसद ये था कि इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट है ना, वो बहुत ज़्यादा सिंपल इंग्रेडिएंट है, रसोई में आसानी से मिल जाएंगे और इजी अवेलेबल होते हैं। दोनों underarms पर अच्छे तरीके से अप्लाई करने के बाद मैंने वेट किया है पूरे पंद्रह मिनट का। और पंद्रह मिनट वेट करने के बाद मेरे ये underarms पर लगा हुआ पेस्ट सूख चुका था। Then सूखने के बाद मैंने कॉटन कपड़े की हेल्प से इसको क्लीन किया है। अगर आपको नहाना है तो आप नहा सकते हो, बट मैंने इसको नॉर्मली ही क्लीन किया है। दोनों underarms को अच्छे तरीके से क्लीन करने के बाद पहले मैंने रिंग लाइट के सामने देखा है अपने underarms की कंडीशन के ये कितना वर्क किया है, लाइक टेन परसेंट ट्वेंटी परसेंट कितना, बट मुझे सिमिलर ही लग रहा था। तो फिर मैंने सोचा चलो ठीक है, मैं इसको नेचुरल लाइट में देखती हूँ, नेचुरल लाइट में ये कैसा लगता है। तो नेचुरल लाइट में जैसे मेरे underarms का कलर है ना, वो वही दिख रहा था। और आज है डे सेकंड इस वायरल रेमेडी को अप्लाई करने का और बनाने का। तो मैंने अपना पेस्ट जिस कंसिस्टेंसी में मुझे चाहिए था मैंने वैसे ही बनाया है।
और उसके बाद में बनाने के बाद मैंने सेम लेमन का यूज़ किया है, अपने underarms पर मसाज की है। एंड मसाज करने के बाद दो मिनट का वेट किया है और फिर मैंने अपने अंडर आर्म पर यूज़ किया है इस पेस्ट का सेम वही सर्कुलर मोशन में मसाज करते हुए मैंने इस पेस्ट को अपने underarms पर अप्लाई किया है। डे सेकंड में इस पेस्ट को अप्लाई करने के बाद मैंने नहा लिया था क्योंकि मुझे ऑफिस जाना था और ये वीडियो मैंने मॉर्निंग में ही शूट की थी। एंड यहाँ पर मैं आपको एक टिप्स देती हूँ कि अगर आपने शेव किया है ना तो शेव करने से दो या तीन दिन बाद ही ये रेमेडी अपने underarms पर अप्लाई करना, नहीं तो आपको बहुत ज़्यादा जलन होगी। और आज है डे थर्ड, जहाँ पर मैं अपने underarms की कंडीशन देख रही हूँ कि ये इम्प्रूव हुई है या फिर ये कम हुई है। तो मुझे तो कम लग रही थी, इनफैक्ट जो मेरा underarms डार्क है ना उससे मुझे बहुत ज़्यादा डार्क दिख रहे थे। बट आज देखते हैं डे थर्ड में कितना result दे पाती है ये रेमेडी। और इस रेमेडी को सेलेक्ट करने के पीछे एक मकसद और था मेरा, क्योंकि इस रेमेडी के ऊपर व्यूज़ थे 5.7 मिलियंस व्यू थे इस पर। तो फिर मैंने सोचा इस रेमेडी को बिल्कुल ट्राई करनी चाहिए, क्योंकि एक तो इसके इंग्रेडिएंट बहुत ज़्यादा सिंपल है और इसके ऊपर व्यूज़ भी काफ़ी ज़्यादा है। तो ये रेमेडी शायद हो सकता है मे बी अच्छे से वर्क करे। इस पेस्ट को मैंने अपने underarms पर सेम सर्कुलर मोशन में मसाज करते हुए अप्लाई किया और 15 मिनट वेट करने के बाद मैंने कॉटन के कपड़े की हेल्प से इसको क्लीन कर लिया। और क्लीन करने के बाद मैंने देखा कि मेरे underarms मतलब पहले जितने डार्क थे उससे कम हुए हैं या ज़्यादा हुए हैं। मुझे तो बहुत ज़्यादा ही लग रहे हैं कि मेरे underarms और ज़्यादा डार्क हो गए हैं इस रेमेडी को करने के बाद। अब मैं सोच रही हूँ इस रेमेडी पर 5.7 मिलियंस व्यू कैसे हैं और ये कैसे वर्क करी है, समझ नहीं आता।